हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Haryana board class 9 science का जो है पेपर का मार्च 2025 में जो आपका फाइनल पेपर होगा उसके लिए आपका ये मॉडल पेपर रहने वाला है। कुछ इसी तरीके का आपका जो साइंस का पेपर है वो आएगा। शुरू करते हैं वीडियो को। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL Chapter. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर आपको नाइन्थ क्लास के किसी भी सब्जेक्ट के मॉडल पेपर की वीडियो देखनी है या ओल्ड क्वेश्चन पेपर सॉल्यूशंस की वीडियो देखनी है या फिर आपको जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वाली वीडियो देखनी है जिससे आप एग्जाम में full out of full score कर पाओ हर एक सब्जेक्ट में, तो डिस्क्रिप्शन में सारी प्लेलिस्ट के लिंक मिल जाएंगे, वहां से देख लेना। उसके अलावा आपको एक वेबसाइट बता देता हूं, गूगल पर जाओ और सर्च करो ये नाम cclchapter.com। इस वेबसाइट पर आपको हरियाणा बोर्ड के लिए सारा जो स्टडी मटेरियल वो मिल जाएगा, जिसके अंदर पेपर्स वगैरह हो गए, मॉडल पेपर, उनके आंसर की आपको मिल जाएगी लेटेस्ट वालों की, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह सब चीज़ें मिलेंगी, बुक्स के सॉल्यूशन है सारी की सारी। तो विजिट जरूर कर लेना, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। अब देखते हैं साइंस का पेपर। देखो साइंस में आपके तीन सब्जेक्ट है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। तो तीनों सब्जेक्ट में जो है आपका पेपर रहेगा, ये तीनों अलग-अलग जो है आपको पेपर देखने को मिलेगा अलग-अलग सेक्शंस के हिसाब से। पहला जो सेक्शन आएगा सेक्शन ए, जिसमें आएगी केमिस्ट्री, रसायन शास्त्र। लेकिन हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी बात मेरे को बता दो कमेंट्स में कि भाई आपने जो साइंस है वो हिंदी मीडियम में ले रखी है, पढ़ते हो, आपको स्कूल में हिंदी मीडियम में पढ़ाई जाती है या फिर इंग्लिश मीडियम में पढ़ाई जाती है, तो वो कमेंट में ज़रूर से मेंशन कर देना मेरे को, जिससे मेरे को और भी ज़्यादा हेल्प मिलेगी सभी स्टूडेंट्स के लिए वीडियो बना, बनाने के लिए कि कौन से मीडियम में रहते हैं। फिलहाल इस वीडियो को हम इंग्लिश मीडियम में कवर करेंगे। What is the shortest distance between the initial and final position of object? Shortest distance initial point है और final position है, उसके बीच का shortest जो distance है तो उसको क्या बोलते हैं हम? Displacement बुलाते हैं shortest path को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ध्वनि, sorry, a body moves faster than the speed of sound is said to be moving with a speed fill in the blank. वैसे केमिस्ट्री लिखा हुआ था, क्वेश्चन फिजिक्स के हैं भाई, चीटिंग हो रही है पेपर में थोड़ा, अब हो जाती है कभी कभी गड़बड़ में टाइप कर दिया उन्होंने, चलो कोई ना। अब देखो यहाँ पे जो है ना एक बॉडी है जो फास्ट मूव कर रही है स्पीड ऑफ साउंड से, तो उसको हम क्या कहते हैं, साउंड से ज़्यादा की स्पीड को सुपरसोनिक साउंड। तो उसको कौन सी स्पीड है वो, वो है सुपरसोनिक स्पीड है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिट बतानी है, यूनिट ऑफ फोर्स। फोर्स की यूनिट क्या होती है, newton, N E W T O N, newton. Next question है, the value of acceleration due to gravity of the earth is. Acceleration due to gravity earth की क्या है, 9.8। लेकिन एक चीज़ और ध्यान रखना, मीटर, अ, के साथ में सेकंड इनवर्स ऐसे कर लेना, यूनिट जरूर लगानी होती है इन चीज़ों में, यूनिट गलत नहीं होनी चाहिए। मीटर सेकंड इनवर्स कर सकते हो या फिर ऐसे लिख सकते हो मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो ये भी आप लिख सकते हो, दोनों सही रहेंगे 9.8 के साथ में। अब आगे देखते हैं, आगे जो क्वेश्चन आएंगे आपके वो है असर्शन रीजन। ये थोड़े से समझना अच्छे से, थोड़े से कंफ्यूज कर सकते हैं क्वेश्चन आपको, बट इजी है, ठीक है।
अगर आपको टैकल करने आ गए तो। देखो असर्शन दिया हुआ है a body at rest has zero kinetic energy, ठीक है। एक स्टेटमेंट दी गई है कि एक बॉडी है जो मतलब जिसमें जीरो काइनेटिक एनर्जी रेस्ट में, तो क्या ये बात सही है कि जब एक बॉडी रेस्ट में होती है उसकी काइनेटिक एनर्जी जीरो होती है? बिल्कुल। अब रीजन देख लेते हैं। रीजन दे रखा है कि the energy possessed by a body because of its motion is called kinetic energy. तो ये कह रहे हैं कि एनर्जी पोजेस होती है एक बॉडी में क्योंकि इसके मोशन की वजह से, उसी को हम काइनेटिक एनर्जी बुलाते हैं। ये स्टेटमेंट क्या सही है? तो ये भी स्टेटमेंट सही है। अब दोनों स्टेटमेंट सही है तो हमें क्या देखना है, देखो ऑप्शंस के हिसाब से देखेंगे अब क्या क्या है। देखो ऑप्शंस है हमारे पास में, पहला कह रहे हैं कि दोनों सही हैं और करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, फिर कह रहे हैं कि दोनों सही है लेकिन आर की एक्सप्लेनेशन सही नहीं है, एक सही है एक गलत है, एक गलत है एक सही है, मतलब सी और डी तो हमारा वैसे ही कट गया, बाहर हो गया। अब हमें देखना है कि क्या वो असर्शन रीजन सेटिस्फाइड है कि नहीं। कंसेप्ट को क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अंडरस्टैंड करने की थोड़ी कोशिश करते हैं, इसमें हमारा दिमाग भी इस्तेमाल होगा। कैसे? एक बॉडी एक जब रेस्ट में है तो उसकी काइनेटिक एनर्जी जीरो होती है। हम बोलेंगे क्यों भाई, इसके पीछे क्या रीजन है, तो कहते हैं कि जब बॉडी मोशन में होती है तो उसी को हम काइनेटिक एनर्जी बुलाते हैं, अगर मोशन में नहीं है तो वो जीरो ही हो जाएगी। तो रीजन बिल्कुल वैलिड है इनका, ठीक है। तो वैलिड रीजन है तो हमारा क्या आ जाएगा, ऑप्शन ए आ जाएगा। ऑप्शन ए का मतलब है दोनों, both A and R are true and R is the correct explanation of A. I hope clear हो गया होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है when a carpet is beaten with a stick dust comes out of it, explain. दो नंबर का क्वेश्चन है कि जब एक दरी या चद्दर कारपेट जो भी है तो उसको जो है हम लकड़ी से पीटते हैं तो उसमें से डस्ट बाहर आ जाती है, तो उस वो क्या रीज़न होता है कि किस वजह से ऐसा जो हमें देखने को मिलता है। देखो जब हम लकड़ी से उसको पीटते हैं ना कारपेट को, तो वो जो है जो दरी है वो तो अपनी जगह से सरक जाती है। आपने Newton's first law of motion देखा है ना, तो उसी के बारे में है ये कि हाँ वो तो इनर्शिया भी बोलते हैं जिसको, तो वो तो सरक गई, दरी है जैसे यहाँ पे, ठीक है, वो दरी तो आगे सरक गई, लेकिन जो बॉडी है जो उसके पार्टिकल है डस्ट के, वो रेस्ट में रहना चाहते हैं, और जैसे ही वो उसको लगेगी वो दरी सरक गई है लेकिन वो रेस्ट में, तो वो नीचे गिर जाते हैं और वो दरी हमारी झड़ जाती है, उसमें से डस्ट बाहर आ जाती है इस तरीके से, ठीक है। आई होप क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, व्हाट इज पावर. पावर क्या होती है? पावर होती है एनर्जी विद टाइम, यानी कि कितनी एनर्जी हम यूज़ कर सकते हैं, कितने जो एनर्जी हमारे पास में कितने टाइम तक उसको यूज़ कर सकते हैं, उसी को हम पावर कहते हैं। यानी कि rate of production of power per unit time, उसको हम पर यूनिट टाइम, क्या बोल रहा हूँ उल्टा सीधा। देखो पावर होती है, फॉर्मूले से आपको जल्दी याद रहती है, power is equal to energy upon time. Power क्या होती है कि एनर्जी प्रोड्यूस्ड विद इन टाइम, कितने टाइम के अंदर वो प्रोड्यूस हो रही है उसको हम पावर बुलाते हैं, कितने टाइम हम उसको यूज कर सकते हैं ये भी कह सकते हैं, ठीक है। स्टैंडर्ड डेफिनेशन अपनी याद कर लेना जो बुक वगैरह में दे रखी हो, मैं एक एस्टिमेट बता रहा हूँ आपको जल्दी, ताकि आप जो है एक आइडिया लगा पाओ कि लिखना क्या रहेगा। अगला क्वेश्चन देखो, आठवां क्वेश्चन, एक बस है, इसमें जो है ना ऑप्शन में भी क्वेश्चन मिलेगा ए और यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन, इनमें से कोई सा एक कर लेना। देखो क्या क्वेश्चन है, A bus starting from the rest moving with the uniform acceleration 0.1 meter per second square for 2 minute। तो रेस्ट से वो सरकती है यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन से, ये स्पीड है उसकी। तो हमें स्पीड एक्वायर्ड बतानी है कितनी है और डिस्टेंस ट्रैवल बताना है कितना रहेगा, तो वो हमें यहाँ पे कैलकुलेट करनी है। अब उसको कैलकुलेट करने के लिए हमें क्या करना है, देखो हमें यू इनिशियल वेलोसिटी दे रखी है जीरो, उसके बाद टाइम हमको दे रखा है दो मिनट का, है ना, मिनट को हम सेकंडों में कर लेंगे गुना में साठ करके, तो हो गया हमारा एक सौ बीस सेकंड, ठीक है। अब दो चीज़ें हो गई हैं, एक्सेलरेशन हमको ऑलरेडी दे रखा है वो है zero point one metre per second square, ये हमारा एक्सेलरेशन दे रखा है। उसके बाद में जो है हमें क्या निकालना है, हमें पहले तो स्पीड निकालनी है, वी निकालनी है, वी कितनी रहेगी, और फिर जो है डिस्टेंस भी निकालना है एस से कि डिस्टेंस कितना रहेगा हमारा यहाँ पे। तो फॉर्मूला आपको पता ही है ऑलरेडी क्या, v is equal to U plus A T, ठीक है। इसमें फिट कर दो सारी चीज़ों को, v हमें निकालना है पहले तो, u हमें दे रखा है जीरो, जीरो दे रखा है प्लस में a हमें दे रखा है जीरो पॉइंट वन और टाइम भी हमको दे रखा है एक सौ बीस सेकेंड का, ठीक है। इसको सोल्व कर लेंगे, v आ जाएगा हमारा पूरा बारह मीटर पर सेकंड, ये हमारी जो है वेलोसिटी आ गई, ठीक है। अभी जो है अब इस वेलोसिटी का करना क्या है, ठीक है, वेलोसिटी से हम जो है अब एक और फॉर्मूला हमारे पास में, वो क्या है, क्योंकि देखो पेपर ये क्वेश्चन बड़े वाले हैं, छोटे नंबर के नहीं, तीन नंबर वाला क्वेश्चन है, तो इतना प्रोसेस रहेगा उसमें। एक और फॉर्मूला आपको पता है, v square minus U square is equal to two A S, ये पता है आपको? हाँ जी पता है। अब इसमें फिट कर दो वैल्यू, वी स्क्वायर यानी बारह है, बारह का स्क्वायर कर दो, माइनस में यू जीरो था तो जीरो का स्क्वायर कर दो, बराबर में टू ए, ए हमें दे ही रखा है ऑलरेडी, गुना में जीरो पॉइंट वन और एस हमें कैलकुलेट करना है यहाँ पे, ठीक है। तो अब कैलकुलेट आउट करो पूरा, तो इसको पूरा सोल्व करने पे, इन इक्वेशंस को सोल्व करने पे एस हमारा क्या आ जाएगा, वो आ जाएगा one forty four into five, मतलब डिवीजन में आएगा कुछ स्टेटमेंट। इसको सोल्व करते चलना, अगर आपको डायरेक्ट करके दिखाना, रुको मैं करके दिखाता हूँ इसको। यहाँ पे ट्वेल्व का स्क्वायर क्या आ जाएगा, वन फोर्टी फोर, ठीक है। उसके बाद में माइनस जीरो का square zero is equal to, यहाँ पे टू की जीरो पॉइंट वन से गुना करनी है, ठीक है। इसको जो है जीरो पॉइंट वन को क्या करो, वन अपॉइंट टेन कर लो, ईजी टू सोल्व, जितना ईजी रहे उतना बढ़िया है, ठीक है। तो क्या आ जाएगा हमारा, उसके बाद में टू इंटू में मतलब हाँ five sorry S S by में टेन या फिर इसके डिवाइड में कर लो, ठीक है। अब यहाँ पे फाइव आ गया, तो इस तरीके से वो फाइव आया था यहाँ पे वन फोर्टी फोर, ये डिवाइड में है तो इधर मल्टीप्लाई में हो जाएगा वन फोर्टी फोर मल्टीप्लाई में, ये इधर का इधर आ जाएगा, मल्टीप्लाई में फाइव बराबर एस बच जाएगा हमारा। तो इस तरीके से इसको सोल्व किया जाएगा, आपका फाइनल जो आएगा सेवन ट्वेंटी मीटर आएगा, ये आपका डिस्टेंस हो जाएगा, ठीक है। हमने स्पीड निकाल ली और ये दोनों चीज़ें मैंने निकाल ली है, वी भी निकाल लिया हमने और साथ में जो है हमें ये जो है डिस्टेंस भी मिल चुका है। दोनों चीज़ें में हमने एक्वायर कर ली और इस तरीके से इसको सोल्व किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला जो क्वेश्चन है इसमें क्या दे रखा है इन्होंने, इनमें इन्होंने एक train starting from railway station and moving with uniform acceleration attain a speed of 40 kilometre per hour in 10 minute, find its acceleration. इसमें हमें सिर्फ एक्सेलरेशन निकालना है। अब आपके ऊपर है वो पूरा प्रोसेस करना चाहते हो, एक्सेलरेशन निकाल के छोटे टाइप का क्वेश्चन सोल्व करना चाहते हो, लेकिन प्रोसेस हमारा ऑलमोस्ट उतना सही हो जाएगा, ज़्यादा टाइम हमारा मतलब हम अगर कोशिश करेंगे कि हम टाइम सेव कर लें तो वो हम ज़्यादा नहीं कर पाएंगे, उतना ही लग जाएगा, ऑलमोस्ट सेम प्रोसेस से आपको रहेगा, बस वैल्यूज़ बदली गई हैं। यहाँ पे भी आपको जो है इस वाले क्वेश्चन में इनिशियल वेलोसिटी जीरो दे रखी है, फाइनल वेलोसिटी फोर्टी दे रखी है ना, और मतलब यू दे रखा है आपको जीरो, वी भी दे रखा है आपको फोर्टी किलोमीटर पर आवर है ना, ये दे रखा है ना। अब आपको पहले तो इस आर का सॉल्यूशन निकालना पड़ेगा, है ना, और टाइम भी हमको दे रखा है दस मिनट का, दस मिनट का। अब आपको क्या करना है, अब इसको आपको बस कैलकुलेट कर लेना है। पहले तो टाइम को दस मिनट को सेकंडों में बदल लो, जो कि हो जाएंगे आपकी छः सौ सेकंड, ठीक है, छः सौ सेकंड। यू आपको पता ही है जीरो, और जो वेलोसिटी we दे रखी है उसको भी सोल्व कर लो, यानी कि फोर्टी किलोमीटर पर आवर है ना, तो उसको सोल्व कर लो और आपका वो आ जाएगा हंड्रेड अपॉन में nine metre per second. Metre per second में कर लो इसको, किलोमीटर पर आवर को यूनिट कन्वर्जन की हेल्प से जो वैल्यूएशन फिट करनी होती है हमें। और उसके बाद में हमें क्या निकालना है, एक्सेलरेशन निकालना है। एक्सेलरेशन क्या होता है, वेलोसिटी अपॉन में टाइम, है ना। तो ये जो है एक्सेलरेशन इंटू टाइम, और इसके बाद में जो है आपको क्या था, hundred upon nine, hundred upon nine, और टाइम क्या है हमारे पास में, वो है सिक्स हंड्रेड, ठीक है, सिक्स हंड्रेड। तो आपको इसको जो है अब इसको जैसे ही सोल्व करोगे तो आपका जो आंसर आएगा एक्सेलरेशन का वो क्या आएगा, zero point zero two metre per second square, ठीक है। यूनिट्स का आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा, ये नाइन जो आपका नीचे चला जाएगा, अगर इसको मल्टीप्लाइकेशन टाइम में भी लिखोगे ना तो ऐसे आएगा हंड्रेड अपॉन में नाइन इंटू में वन अपॉन में सिक्स हंड्रेड, यानी कि वन अपॉन में सिक्स हंड्रेड ही होता है मल्टीप्लाई करोगे तो, तो वो चीज़ है। इस तरीके से आपको इसको सोल्व कर लेना है, या अपॉन में रख लो, इस सेम ही मेथड है सोल्व करना, बस काटा पीटी। और काटा पीटी के लिए करना भी क्या है, देखो हंड्रेड ऊपर है यहाँ पे और छः सौ नीचे है, गुणा में नाइन है, सौ छिका छः और नौ छिक चौवन, वन अपॉन में फिफ्टी फोर है, इसको डिवाइड कर लेना, ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तभी तो जीरो आया ना, क्योंकि एक जीरो लगाओगे नई बात बनी, फिर और लगाओगे है ना, फिर काटोगे इसको दो से लगभग राउंड फिगर। ये जो है ना एग्जैक्ट नहीं है, कहीं तुम एग्जैक्ट सोचो भाई एग्जैक्ट आंसर आया ये हमारा, एग्जैक्ट नहीं है, ये राउंड फिगर करके हमने किया हुआ है, क्योंकि अगर फिफ्टी फोर से करोगे तो ये इससे ज़्यादा जाएगा, लेकिन हमने क्या किया है तो जब काट रहे थे देखो पॉइंट लगाना है। देखो एक वन बाई फिफ्टी फोर आया हुआ है, ठीक है। तुम में से बहुत सारे स्टूडेंट ये सोचते हैं सर ये आंसर तो आया नहीं, हमारा तो कुछ और ही आ रहा था। देखो आप एक्यूरेट भी लिख सकते हो और राउंड फिगर करके भी लिख सकते हो, वो आपकी मर्जी है। अब वन अपॉन में फिफ्टी फोर है, जीरो पॉइंट, अब एक जीरो लगा दो, बात नहीं बनी, जीरो इधर लगा लो, उसके बाद में एक और जीरो लगाई। अब जो है आप क्या करोगे, फिफ्टी फोर टू जा क्या हो जाएगा, वो भी ज़्यादा हो रहा पचास से, तो ज़्यादा ही है ये, तो आप जो है जीरो लगाओ एक और, ठीक है, और उसके बाद में वन वन करके आएगा, फिर ऊपर से नाइन एट के आसपास कुछ फिगर आ जाएगी, तो हम राउंड फिगर कर देते हैं कि जीरो पॉइंट बाई जीरो टू है, ठीक है। इसलिए राउंड फिगर किया जाता है ताकि वो ईजी रहे सॉल्व करने के लिए। एक्यूरेट डिवाइड करना चाहते हो तो एक्यूरेट भी कर सकते हो, बट टू यहाँ पे जो है ना लास्ट के पॉइंट के बाद दो डिजिट तक ही काम चल जाता है, उससे आगे देखने की जरूरत नहीं पड़ती, तो राउंड फिगरिंग करी जाती है उस चीज़ में। तो इसलिए जो है यहाँ पे जीरो पॉइंट जीरो टू है, एक्यूरेट नहीं है बट इसको डिवाइड आप कर सकते हो, आपकी मर्जी है वो तो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। हमें जो है distinguish between loudness and intensity of sound, sound की इंटेंसिटी और और जो है लाउडनेस में जो है डिफरेंस बताना है। डिफरेंस बनाने के लिए आपको टेबल वगैरह बनानी पड़ेगी प्रॉपर। अब लाउडनेस को सुन लो, loudness is a measure of sensitivity of the ear to sound, ठीक है, सेंसिटिविटी होती है मापने की। The loudness of sound can not be measured, loudness को मापा नहीं जा सकता, लेकिन the loudness of sound may be different for different observer, सबके लिए अलग अलग हो सकती है लाउडनेस। किसी को थोड़ी सी आवाज़ भी बहुत ज़्यादा सुनाई दे सकती है, किसी के लिए वो ज़्यादा आवाज़ भी थोड़ी हो सकती है। The loudness of the ultrasonic and infrasonic waves is zero as there are no as these are not audible. जो अल्ट्रासोनिक और इंफ्रासोनिक यानी बहुत धीमी आवाज़ें होती हैं जिसको हम नहीं सुन सकते, उनकी जो लाउडनेस होती है वो जीरो होती है। जैसे चींटियों की बातें करते हुए आप नहीं सुन सकते ना, वैसी ही बातें। आगे बढ़ते हैं, दूसरा जो सेक्शन आता है इसमें वो है इंटेंसिटी, ठीक है। टेबल बनानी है, मैं एक एक साइड इसलिए क्लियर कर रहा हूँ ताकि आपको पता लगता रहे। आंसर की डाउनलोड करनी है आपको वेबसाइट CCL Chapter dot com पर, हरियाणा बोर्ड का सेक्शन है, वहाँ पर मॉडल पेपर का एक सेक्शन मिलेगा और वहाँ से आप आंसर की को डाउनलोड कर सकते हो, पेपर को भी कर सकते हो, आंसर की को भी, ठीक है, अगर आपको रिवीजन अच्छे से करना है तो। और कर लेना, मैं तो रिकमेंड करूँ कर लेना, वीडियो में आप, मैं आपको समझा रहा हूँ साथ में ताकि और अच्छे से क्लियर हो जाए ये चीज़ आपको। अब इंटेंसिटी को देख लो, intensity, intensity is the amount of sound energy passing through a unit area in one second, तो उसको हम इंटेंसिटी बुलाते हैं। इंटेंसिटी को हम माप भी सकते हैं, कैन बी मेजर्ड, और intensity of sound is same for all, सबके लिए वो बराबर ही होगी इंटेंसिटी। तो अल्ट्रासोनिक और infrasonic sound wave have intensity, उनकी भी इंटेंसिटी कुछ ना कुछ होती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला जो क्वेश्चन है दसवां क्वेश्चन, इसमें जो है क्या होता है, पहले जो है क्वेश्चन है what happens to the force between two object, दो ऑब्जेक्ट के बीच के फोर्स को क्या होगा जब, कब, the mass of one object is double, अगर एक ऑब्जेक्ट का मास को हमने डबल कर लिया तो क्या होगा, when the mass of object is doubled then the gravitational force will also be double, तो उस समय ग्रेविटेशन फोर्स भी डबल हो जाएगा। The distance between the object is doubled और ट्रिपल्ड। तो अगर डिस्टेंस जो है ऑब्जेक्ट के बीच में डबल कर लिया, ट्रिपल कर लिया तो क्या होगा? अगर if the distance between the two object is double then the new force of attraction will be one by four times of its original value. तो वन बाय फोर टाइम्स हो जाएगा। अगर उसको हम ट्रिपल कर लेते हैं तो वन बाय फोर टाइम्स हो जाएगा ओरिजिनल वैल्यू के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the masses of the both object are doubled. अगर मास दोनों ऑब्जेक्ट का डबल कर देते तब क्या होगा? तो जब एम वन और एम टू दोनों को ही डबल कर देंगे तो force will be the become four times of its original value. जो फोर्स है वो चार गुना बढ़ जाएगा। ठीक है, ये आपको जो है फॉर्मूला एफ पता होगा ना, वो formula F is equal to G M one M two upon R square, उसी के बेस पे कंसेप्ट है ये पूरा पूरा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसका जो है और में भी क्वेश्चन दिया हुआ है, gravitational force on the surface of moon is only one by six as strong as the gravitational force on the earth. What is the weight in the newtons of ten kilogram object on the moon on and on earth. तो एक इन्होंने ऑब्जेक्ट बताया है, टेन किलोग्राम ऑब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट है, तो उसका वेट मून पर कितना होगा, अर्थ पर कितना होगा, तो वो हमें यहाँ पे कैलकुलेट आउट करना है। अब उसको कैलकुलेट करने के लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें क्या दिया हुआ है, हमको मास दिया हुआ है, मास कितना दे रखा है वो है टेन के जी। ठीक है, टेन किलोग्राम मास दिया हुआ, मास जो हमेशा कांस्टेंट होता है, इन्होंने मास दिया है, ठीक है, वेट नहीं दिया, वेट अलग होता है। What is the weight of newton, वो हमसे पूछा गया, ये मास दिया हुआ हमको, कहीं तुम कंफ्यूज हुए रहो वेट और मास में यहाँ पे। तो वेट ऑन अर्थ, पहले अर्थ पे काउंट कर लेते हैं, वेट ऑफ ऑन अर्थ क्या हो जाएगा, mass into gravity, M into G, M G बोलते हैं जिसको सिंपली। तो मास कितना है दस और ग्रेविटी कितनी है नाइन पॉइंट एट, तो कितना हो जाएगा नाइन्टी एट न्यूटन जो है हमारा यहाँ पे वेट हो जाएगा अर्थ पर। अगर वहीं पर हम मून की बात करें तो वेट ऑन मून मास तो सेम ही है, ग्रेविटी ऑन मून हम काउंट अप करेंगे, ग्रेविटी क्या है अब देखो टेन तो मास तो सेम ही है, ग्रेविटी क्या होगी नाइन पॉइंट एट अपॉन में सिक्स। हमें पता है कि अर्थ के कंपेयर में मून पर ग्रेविटी वन अपॉन सिक्स होती है, ठीक है, अपॉन में सिक्स इसीलिए हमने करा है। जब हम इसको सोल्व करेंगे तो हमारा जो वेट है वो निकल जाएगा, जो कि आएगा हमारा सोल्व करने पे सिक्सटीन पॉइंट थ्री न्यूटन, ठीक है। तो ये जो है हमें पता लग जाएगा। लेकिन हाँ, इसको जो है ना इस तरीके से, क्योंकि हमें जो है ना एक्चुअली क्या काउंट अप करना था, वेट ऑन मून करना था ना, तो वेट मून पे यहाँ पे तो ग्रेविटी थी, लेकिन M G gravity of moon, ठीक है, वो हमें पता था। सारा फॉर्मूला का गेम है, आपको अंडरस्टैंडिंग आनी चाहिए बस थोड़ी सी कि हाँ मून के लिए भी वही सेम कंसेप्ट लगेगा, यहाँ के लिए भी। हमें बस अर्थ का पता है, अर्थ के हिसाब से हम बाकी का कैलकुलेट कर सकते हैं। बाकी प्लैनेट्स का भी आपने बुक में पढ़ा होगा, उसके रिगार्डिंग वो निकल जाएगा, ठीक है, कितने से डिवाइड करना है और ईजिली आप आंसर को कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे तो अच्छे से करके जाने हैं। आगे बढ़ते हैं। अब आया है आपका रसायन शास्त्र यानी केमिस्ट्री, वहाँ पे मिस टाइप हो रखा था, वो फिजिक्स वाला पोर्शन था पहले, उसके बाद आएगा केमिस्ट्री वाला portion. What is the effect of of increase in temperature on the speed of particle. Particle की स्पीड पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा अगर टेम्परेचर बढ़ा देते हैं तो क्या हो जाएगा स्पीड? अगर आपके पीछे आग लगा दी जाए, कुत्ता लगा दिया जाए तो आपकी स्पीड को क्या हो जाएगा, आप भाग जाओगे ना और तेज हो जाओगे। तो वैसे ही होता है पार्टिकल्स के साथ भी, जब उनकी स्पीड जो है टेम्परेचर के साथ बढ़ जाती है, इंक्रीज हो जाती है। डर तो हर किसी को लगता है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। What is the charge on alpha particle? Alpha particle पर कौन सा चार्ज होता है? पॉजिटिव चार्ज होता है। आगे बढ़ते हैं next question, which gas is used as a fuel in home? घरों में गैस के लिए कौन सी गैस इस्तेमाल होते हैं फ्यूल के तौर पे? वो है एलपीजी, लिक्विड पेट्रोलियम गैस। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है colloidal is a fill in the blank mixture. Colloidal जो है किसका मिक्सचर होता है? तो ये जो है नॉन होमोजीनियस मिक्सचर होता है, नॉन होमोजीनियस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसमें जो है असर्शन रीजन समझो। असर्शन रीजन, असर्शन दे रखा है atom is the smallest unit of matter that can take part in chemical reaction. Atom जो है छो, सबसे छोटा जो यूनिट होती है और जो कि केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करती है। तो क्या ये बात सही है? बिल्कुल सही है। Atom is of all elements are same, ये कह रहे हैं कि सभी एलिमेंट के एटम बराबर होते हैं। बिल्कुल गलत बात है ये तो भाई, चीटिंग कर रहे हो, क्योंकि सभी एलिमेंट यानी कि जैसे आयरन, कैल्शियम, कार्बन अलग अलग है ना, ये टेबल पीरियोडिक टेबल में पढ़ी होगी थोड़ी बहुत आपने, तो उसके अलग अलग एटम का अलग अलग जो है मतलब एलिमेंट के अलग अलग एलिमेंट के अलग अलग एटम्स पाए जाते हैं। तो इस वजह से जो है ये स्टेटमेंट हमारी गलत है। तो आर गलत है इस वाले में सी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। लेकिन अगर से कुछ ऐसा लॉजिक देते तो हमें थोड़ा और दिमाग लगाना पड़ता। अब इन्होंने डायरेक्ट ही गलत स्टेटमेंट दी है तो हम इजीली बच गए हैं यहाँ पे। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन को, how does the water kept in earthen pot यानी मटका बिकम कूल ड्यूरिंग समर। गर्मियों में जब हम मटका रख देते हैं पानी भर के उसमें, तो वो पानी मटके का ठंडा कैसे हो जाता है वो बताना है। The pot have small pores, pot के अंदर जो है छोटे छोटे छिद्र होते हैं। The water filled in the pot keep going, keep coming throughout the pores. ये जो गड्ढे होते हैं इनमें से पानी धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा सा बाहर आता है। The surface area of water coming out from the pores become very large which evaporate very quickly. और मटका बहुत बड़ा है, उसमें जो है बहुत सारे छिद्र ऐसे ही, तो उसमें से जब पानी बाहर आता है तो वो भाप बनकर उड़ जाता है बहुत ही जल्दी से। We know evaporation जो है क्या करता है, जब इवेपोरेट होता है तो कूलिंग प्रोड्यूस करता है वो, इसके चलते मटके का पानी ठंडा हो जाता है। ठीक है, I hope clear हो गया होगा इसको। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे जो है if Z is equal to three है, जेड हमें दे रखा है तीन, what would be the valency of the element. Element की वैलेंसी बतानी है, also name of the element, और साथ में एलिमेंट का नाम भी हमको यहाँ पे मेंशन करना है। तो एटॉमिक नंबर दे रखा है हमको थ्री, ठीक है, ये जेड जिसको जेड को डिनोट किससे, जेड किसके लिए सिंबलाइज है, एटॉमिक नंबर के लिए, तो हमें एटॉमिक नंबर दे रखा है थ्री, ठीक है। एटॉमिक नंबर थ्री का मतलब है प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन दोनों के बराबर होंगे, यानी कि इलेक्ट्रॉन हमारे क्या है टू और वन जिस उसमें मिलेंगे, यानी तीन नंबर का जो है पीरियोडिक टेबल में वो होगा, वो क्या है हमारा लिथियम, ठीक है। तो वो जो हमारे यहाँ पे इसका नाम आ जाएगा। I hope clear हो गया होगा, ये चीज़ आसान थी।
इसकी वैलेंसी देखो हमें क्या बताना, what would be the valency और नाम दोनों चीज़ें बतानी। वैलेंसी क्या हो जाएगी इसकी, वन हो जाएगी वैलेंसी तो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। इसमें जो है और में एक क्वेश्चन और दिया हुआ है, इसको भी सॉल्व करके देखते हैं। Composition of the nuclei of two atomic species X and Y are given under. तो हमें जो है क्या दे रखा है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दे रखा है एक्स के और वाई के, ठीक है। Give the mass number of X and Y, X और वाई का जो है मास नंबर देना है। What is the relation between two species, और इन दोनों स्पीसीज के बीच में क्या रिलेशन है वो भी हमें साथ में मेंशन करना है। देखो मास नंबर ऑफ, पहले हम जो है एक्स की बात कर लेते हैं। मास नंबर ऑफ एक्स कितना हो जाएगा, सिक्स प्लस सिक्स बराबर ट्वेल्व हो जाएगा। और वाई का मास नंबर अगर हम काउंट अप करते हैं तो सिक्स प्लस एट कितना हो जाएगा, ये हमारा फोर्टीन हो जाएगा। I hope ये तो समझ आ गया मास नंबर के लिए। अब जो है कह रहे हैं कि X and Y have the same atomic number but different mass number, ठीक है। एटॉमिक नंबर दोनों के सेम है लेकिन मास नंबर दोनों के अलग अलग हैं, ठीक है। तो इसका मतलब ये क्या है, ये आइसोबार है। इन दोनों स्पीसीज का क्या जो है रिलेशन है वो आइसोबार्स हैं, ठीक है। क्लियर हो गया होगा अब तो। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन हमारे पास में एक्सप्लेन द फॉलोइंग, इनको टर्म्स को फॉलो बताना है हमको। सैचुरेटेड सॉल्यूशन क्या होते हैं, प्योर सब्सटेंस क्या होते हैं, कोलोइड क्या होते हैं, ठीक है। चलो एक एक को समझते हैं अच्छे से, क्लियर करते हैं। पहले saturated solution. Saturated solution if on adding the solute in a solution, अगर हम सॉल्यूशन के अंदर सोल्यूट को ऐड करते हैं at a given temperature it does not dissolve, और ये नहीं घुलता है, then the solution is called saturated solution, यानी कि वो संतुष्ट है। जैसे आपने पूरा, जैसे आपका मन कर रहा था संतरे जूस पीने का भाई, और आपने पूरा पी लिया है संतरे का जूस, अब आपको मतलब कह रहा है कोई दोस्त आके भैया चलो संतरे जूस पी लो, आप क्या बोलोगे, ना भाई मैंने पी लिया, मैं अच्छी का पड़ा हूँ तो अब अब नहीं पी सकता। तो वैसा ही होता है सैचुरेटेड सॉल्यूशन, अब तुम उसमें और ऐड करने की कोशिश करोगे और वो नहीं घुलेगा तो वो सैचुरेटेड सॉल्यूशन होगा। Different substances have different solubilities at different temperature, अलग अलग सब्सटेंस की अलग अलग सोल्यूबिलिटी होती है इसके अकॉर्डिंग भी। अब प्योर सब्सटेंस देखो, प्योर सब्सटेंस क्या होता है, pure substance is that which have only the same type of particle, जिसमें एटम आयन कह लो तुम, वो सेम टाइप के होते हैं। Pure substance have fixed physical and chemical properties, उनकी केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टी बिल्कुल फिक्स होती है कि भाई ये है, जैसे हम पीरियोडिक टेबल में पढ़ते हैं तो प्योर सब्सटेंस कहा जाता है उनको। ऑल एलिमेंट एंड कंपाउंड जो है वो एग्जाम्पल होते हैं प्योर सब्सटेंस के। नेक्स्ट जो पॉइंट हमारा वो है कोलोइड। कोलोइड क्या होता है, ये एक हेटेरोजीनियस मिक्सचर होता है जिसमें साइज ऑफ पार्टिकल जो है एक नैनोमीटर से सौ नैनोमीटर के बीच होते हैं, और जिनको जो है हम आंखों से नहीं देख सकते, कहीं तुम सोचो कि हम ऐसे ही देख लें, बहुत छोटे होते हैं। These particles are of such a large size that they can uh, scatter the beam of light passing through their solution. अगर उनके सॉल्यूशन के अंदर से हम लाइट uh, को पास करेंगे, बीम ऑफ लाइट को पास करेंगे, तो उसको स्कैटर कर देंगे, बिखेर देंगे इधर उधर, These particles do not settle at the bottom. और ये पार्टिकल जो है ऐसा नहीं है कि चुपचाप ज़मीन में ऐसे होता है ना जैसे पानी में मिट्टी मिल गई तो वो नीचे बैठ जाते हैं, ये वैसे नहीं होते, ये सेटल नहीं होते बॉटम पे, but can be separated by centrifugation technique. लेकिन सेंट्रीफ्यूगेशन टेक्निक की हेल्प से इनको अलग किया भी जा सकता है। तो वो चीज़ है, ये आपको यहाँ पे तीन स्टेटमेंट बतानी है, वो नहीं बताना तो भाई ये बता लो, डिफरेंस बताना है होमोजीनियस और हिटीरोजीनियस मिक्सचर के बीच में। होमोजीनियस मिक्सचर तीन तीन पॉइंट आपको लिखने पड़ेंगे एटलीस्ट, जिसमें दो पॉइंट और एक एग्जाम्पल बता देना, एग्जाम्पल जरूरी है साइंस के अंदर, वो बहुत काम के होते हैं। अब देखो पहले पढ़ते हैं होमोजीनियस मिक्सचर। ये जो है its compound are equally distributed, इसके कंपाउंड इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होते हैं और इसके हिटीरोजीनियस वाले के नहीं होते। होमोजीनियस वाले में जो है in this the properties and composition of fractions, fractions are the same. इसमें जो है कंपोजिशन पार्टिकल की और पार्टिकल प्रॉपर्टीज जो है वो सेम होती है, ठीक है। इसमें जो है अलग अलग हो सकती है हिटीरो वाले में। अब इसके होमोजीनियस के एग्जाम्पल देखोगे तो ब्रास, ब्रोंज, शुगर जो है पानी में, वाटर इन अल्कोहल, एयर, ये सारे होमो सॉरी ये जो है आपके मिक्सचर्स होते हैं। इस वाले में देखो तो हिटेरोजीनियस वाले में यहाँ पे जो है सैंड पार्टिकल्स, उसमें आयरन पाउडर जो है मतलब मिला दिया हमने, ठीक है, सैंड में अमोनियम क्लोराइड मिला दिया, चोक में पानी मिला दिया, तो इस तरीके से ऑयल में पानी मिला दिया, तो ये जो है हिटेरोजीनियस मिक्सचर होते हैं। मतलब एक तो सही मिल गई बात, ये ऐसी सीधी सीधी, इसमें जो है हमारा जो भी मिलाएंगे वो सही से मिल जाएगा, इसमें मिलाएंगे तो ढंग से मिलेगा नहीं, अलग अलग दिखता रहेगा आपको, सिंपल टू आइडेंटिफाई, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन आता है, explain atomic number, mass number और आइसोटोप, ये आपको जो है एक्सप्लेन करना है। आसान है काफ़ी ज़्यादा, इसको आप आराम से जो है ईजिली जो है यहाँ पे एक्सप्लेन कर सकते हो, कोई बड़ी समस्या नहीं है, नॉर्मल सी चीज़ है, ठीक है ना। ये आपने पढ़े होंगे ऑलरेडी बहुत बार, तो देखो मैं जो थोड़े से हार्ड लगेंगे वो करवा दूंगा, ये आसान है, ये बहुत ज़्यादा आसान है, हर बार ये तो रिपीट होते रहेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, write the chemical formula of the following. इसमें जो है हमें केमिकल फार्मूला बताना है, या तो ये ऊपर वाले पांच कर लो या फिर ये वाले कर लो, दोनों ही आसान क्वेश्चन है, इतना हार्ड नहीं आएगा आपका केमिस्ट्री सेक्शन। मैग्नीशियम क्लोराइड, इसका केमिकल फार्मूला क्या होता है, M G C L two. Calcium oxide, calcium oxide का होएगा आपका C A O. Copper nitrate, copper nitrate का होता है C U N O, bracket में आएगा ये एन ओ थ्री और two. Aluminium chloride, aluminium chloride के लिए होगा A L C L three. Calcium carbonate, इसके लिए होगा C A O sorry C A C O three, ठीक है। तो ये आपका जो है कैल्शियम कार्बोनेट के लिए हो जाएगा। अब जो है नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसी में और वाला, calculate the molar mass of the following. Molar mass calculate करना बहुत आसान होता है। मोलर मास के लिए आपको जितने भी एटम है उनका एटॉमिक मास पता होना चाहिए, उनको सारों को जोड़ दो और आपका मोलर मास निकल जाएगा। जैसे इथाइलिन है सी टू एच फोर, इसमें कार्बन का जो है मास कितना होता है ट्वेल्व, ठीक है, दो कार्बन है तो जितनी भी नीचे लिखा होगा उसके मल्टीप्लाई कर लेना, टू इंटू में, और कार्बन का मास कितना होता है ट्वेल्व, प्लस में हाइड्रोजन का कितना होता है जो मोलर मास है वो वन होता है, वन इंटू टू, तो दो ये हो जाएंगे, टू प्लस में बारह दूनी चौबीस, तो छब्बीस जो है आपका यूनिट जरूर लगा लेना ग्राम पर मोल, ठीक है, ये आपका जो है मोलर मास निकल जाएगा। वैसे ही जो है एस एट, सल्फर एट का, सल्फर में कितना होता है एटॉमिक मास बत्तीस, और बत्तीस को आठ से गुणा कर लो कितना आ जाएगा आपका टू फिफ्टी सिक्स, ये आपका ग्राम पर मोल, ये यूनिट लगा लेना और ये आपका जो है सल्फर मॉलिक्यूल का मोलर मास निकल जाएगा। ऐसे ही फॉस्फोरस का, लेकिन इन्होंने क्या कहा भाई पी फोर है, लेकिन एटॉमिक मास याद रख लो वापस से, इसका इकतीस वाला है, ठीक है, पी फोर इसका मोलर मास निकालो तो आपको थर्टी वन इंटू में फोर कर देना है, वो आपका आ जाएगा वन ट्वेंटी फोर, ये आपका ग्राम पर मोल मोलर मास निकल गया। अगला क्वेश्चन देखो, एच सी एल का निकालना है। एच सी एल में हाइड्रोजन कितना है, एक एटॉमिक मास होता है, प्लस में क्लोरीन का कितना होता है आपका, क्लोरीन का होता है थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, तो आपका टोटल आ गया थर्टी सिक्स पॉइंट में फाइव, और ये आपका आंसर हो जाएगा ग्राम पर मोल। अगला क्वेश्चन देखो, एच एन ओ थ्री, ये थोड़ा सा हार्ड हो सकता है आपके लिए। मोलर मास एटलीस्ट जो है ना एटॉमिक मास बीस नंबर तक के जो एटम है उनके याद जरूर करके जाने हैं, वो आपको काफ़ी हेल्प करेंगे एग्जाम में, ठीक है। एच एन ओ थ्री इसका जो है देखते हैं अब एटॉमिक मास क्या रहेगा आपका, हाइड्रोजन का वन होता है, नाइट्रोजन का होता है फोर्टीन और ऑक्सीजन तीन है, तो थ्री इंटू में ऑक्सीजन का जो मास कितना होता है सिक्सटीन। तो इसको सोल्व कर लो, सोल्व करने में आपको क्या मिलेगा सिक्सटी थ्री, और ये आपका ग्राम पर मोल, ये आपका इसका आंसर आ जाएगा। ये पाँच नंबर में क्वेश्चन आएगा इस टाइप का, काफ़ी इजी आएगा, तो अच्छे से टैकल करना और बीस तक के एटॉमिक नंबर के मास नंबर वो चीज़ें पढ़ के जरूर चले जाना, एग्जाम में हेल्प मिलेगी इससे आपको केमिस्ट्री वाले सेक्शन में, ठीक है। अब जो आपके पास में नया जो सेक्शन आता है वो है बायोलॉजी वाला, जीव विज्ञान वाला, इसको भी करते हैं solve. What is the green pigment found in the leaves called? Leaves के अंदर हरा जो पिगमेंट है उसको पाया जाता है, उसको क्या बोलते हैं हम, क्लोरोफिल बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, by whom is the process of transpiration done? Transpiration का जो प्रोसेस होता है वो किसकी मदद से होता है, स्टोमेटा की हेल्प से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which gas is required for photo photosynthesis? Photosynthesis में कौन सी गैस इस्तेमाल होती है, C O two, carbon dioxide. Lysosomes are called fill in the blank of cell. Lysosome को क्या बोलते हैं, सुसाइडल बैग बोलते हैं, suicidal bag, S U S U I C I D A L, suicidal bag इनको बोल जाते हैं लाइसोसोम्स को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये आपका असर्शन रीजन वाला है, इसमें थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा आपको फिर से। चलो तैयार हो जाओ दिमाग लगाने के लिए। असर्शन देखते हैं, a chemical change can not be reversed easily. Chemical change को हम इजीली रिवर्स नहीं कर सकते, बिल्कुल सही बात है भाई। रीजन दे रखा है इन्होंने, in chemical change a new substance is formed, ये भी बात सही है। अब ये, ये दोनों स्टेटमेंट हमारी सही है, तो दो ऑप्शन तो ये वैसे ही बाहर हो गए सी और डी, तो अब बचे ए और बी, करेक्ट एक्सप्लेनेशन है या नहीं है। तो अब सवाल बनाते हैं पहले असर्शन से, a chemical change can not be reversed easily. ये कह रहे हैं कि केमिकल चेंज को हम इजीली रिवर्स नहीं कर सकते। हम बोलेंगे भाई क्यों नहीं कर सकते, फिर ये कह रहे हैं कि भाई इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि केमिकल चेंज की वजह से जो है नया सब्सटेंस बन जाता है, इस वजह से नहीं कर सकते। तो बात सही है, लॉजिक सही है इनका, तो ऑप्शन ए हो जाएगा, both A and R are true and R is the correct explanation of A.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कोशिका sorry which organelle is known as power house of the cell, why? Power house of cell किसको कहा जाता है? Mitochondria is known as power house of the cell. और पूछ रहे हैं क्यों कहते हैं? It is the site of oxidation of food in the cell due to which a large amount of energy is released during respiration. और इसमें जो है एक प्रोसेस होता है पूरा, और जिसकी वजह से हम जब सांस लेते हैं तो एक एनर्जी जो है रिलीज होती है, that is why it's called energy power house of the cell. ठीक है, अच्छे से याद करके जाना ये पेपर आपको, तो अच्छे से तैयारी करके जानी है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, what are the functions of stomata. Stomata के फंक्शंस क्या-क्या होते हैं? The stomata जो है एक्सचेंज करता है गैसेज को एटमॉस्फेयर के साथ में। And the process of transpiration also take place through this, through them. और जो है रेस्पिरेशन का जो प्रोसेस होता है वो भी इसके थ्रू ही जो है, सॉरी ट्रांसपीरेशन का जो प्रोसेस है वो भी इसके थ्रू ही होता है स्टोमेटा की हेल्प से। इसमें जो है और में क्वेश्चन दिया हुआ है, what is the specific function of cardiac muscle. Cardiac muscle दिल, दिल के अंदर, हार्ट के अंदर जो मसल पाई जाती है उसका जो है स्पेसिफिक फंक्शन क्या होता है? तो the muscle of heart show rhythmic contraction and relaxation throughout life. ये पूरी लाइफ जो है कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन का जो है प्रोसेस फॉलो करती रहती है। It is responsible for heart beat and plays a role in circulation, यानी pumping of blood in body. तो इसमें जो है ये हेल्प करती है ब्लड पंप करने में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, डायग्रामेटिकली शो द, डायग्रामेटिकली का मतलब होता है डायग्राम भी छापने हैं आपको, ठीक है ना। डायग्राम है, पेंसिल लेके जाना इसमें, ठीक है, इस साइंस के पेपर में जरूर है वो, जितने भी डायग्राम बनाओगे एग्जाम में सारे पेंसिल से बनाने हैं, पेन से कोई मत बनाना। अगर पेन से बना दिए तो टीचर नंबर काट लेते हैं, तो पेंसिल को यूज करना है वहाँ पे। Diagrammatically show the difference between three type of muscle fibre. तीन टाइप के जो मसल फाइबर होते हैं उनके बारे में हमें डिस्क्राइब करना है। कौन कौन से होते हैं? पहला हमारा वॉल्यूंट्री मसल, दूसरी है इनवॉल्यूंट्री और तीसरी है कार्डियक मसल। तीन नंबर में है, तीनों के तीन तीन पॉइंट बता दो, बहुत है। अब वॉल्यूंट्री का सुन लो, they are often joint to bones, ये जो है बोन्स को जॉइंट करने के काम आती है। These are voluntary in nature, ये नेचर में वॉल्यूंट्री होती है। They have light and dark band, that is why they are called striated muscle, इसलिए इनको स्ट्रेटेड मसल फाइबर भी बोलते हैं, डार्क और लाइट बैंड की वजह से। These are long cylindrical unbranched and multi cleaned जो है ये होती है, अनब्रांच मतलब ज़्यादा शाखाएं वाखाएं नहीं होती, सीधी स्ट्रेट होती है। इनवॉल्यूंट्री मसल देखो, इनवॉल्यूंट्री मसल में these occur in walls of hollow visceral organ, iris of eye, dermis of skin, ये ऐसी ऐसी कुछ स्पेसिफिक जगह पे ये थोड़ी मिलती है हमें। और इसमें जो है they are involuntary in nature, और ये इनवॉल्यूंट्री मतलब कह सकते हो कि जो वॉल्यूंट्री है ना वो तो हमारी इच्छा के साथ वो कार्य करती है, ये अपनी मर, मन मर्जी के मालिक होती है, काइंड ऑफ ऐसा है। They do not contain, involuntary की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, they do not contain light और डार्क बैंड, इसमें कोई डार्क और लाइट बैंड नहीं होती, इसलिए इनको नॉन स्ट्रेटेड मसल फाइबर बोलते हैं। These are tapering long and unnucleated जो है ये मसल्स होती हैं। तीसरी है हमारे पास में कार्डियक मसल, ये जो है हार्ट वाल्स पे ही मिलती है, कहीं स्पेसिफिक और नहीं मिलती, सिर्फ और सिर्फ हार्ट पर।
These are involuntary nature, ये जो है इनवॉल्यूंट्री होती है नेचर में, और दे डू नॉट, क्योंकि हम काबू नहीं कर सकते ना जिन चीज़ों को, तो वो मसल्स होते हैं इनवॉल्यूंट्री, तो इसको भी हम काबू नहीं कर सकते। They do not contain light और डार्क बैंड, इसमें कोई लाइट डार्क बैंड नहीं होते, और they are branched and cylindrical with nucleus and branched, और ये ब्रांच शाखाओं में जो है ये मिलती है हमें देखने को। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, इसके डायग्राम वायग्राम भी छाप लेना थोड़े से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है compare the use of manure and fertilizer in maintaining soil fertility. Manure का यूज और फर्टिलाइजर का यूज आपको बताना है। अब देखो मैन्योर क्या है, they are made from decomposition of cow dung and rotten plant, मतलब पेड़ पर पौधे की पत्तियों से या फिर गाय के गोबर से, भैंस के गोबर से, इनसे बनाया जाता है मैन्योर को। They are organical organic matter, ये ऑर्गेनिक होता है पूरा। And the amount of nutrient like nitrogen, phosphorus and potassium is low in this. इनमें जो है नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और पोटासियम कम ही होते, ज़्यादा नहीं होते। अब फर्टिलाइजर्स की बात करें, फर्टिलाइजर जस्ट इसका उल्टा होता है, इसको फैक्ट्रियों में बनाया जाता है, इनऑर्गेनिक सब्सटेंस होते हैं, और नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और पोटासियम जो प्लांट को चाहिए होता है वो भर भर के होता है, इसीलिए आजकल फर्टिलाइजर्स की डिमांड बढ़ती जा रही है, लेकिन फिर भी मैन्योर भी बढ़िया, इतने बुरे नहीं है, यूज करना चाहिए इनको भी। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, make a comparison to write down ways in which plant cell are different from animal cell. हमें डिफरेंस बताएं कि प्लांट सेल एनिमल सेल से किस प्रकार से डिफरेंट होती है, अलग होती है। देखो कई सारे पॉइंट बता सकते हो, पाँच नंबर का लॉन्ग क्वेश्चन आपका ये, तो पाँच पॉइंट से काम नहीं चलेगा, एटलीस्ट छः पॉइंट आपको बताने पड़ेंगे। पहले प्लांट सेल का सुन लो और साथ में उसका भी बताता रहूँगा मैं। Plant cell, the cell wall is present in outer side of the plasma membrane, animal cell में तो होती ही नहीं है वो, है ना। ये जो है एक फाइन मेम्ब्रेन की मदद से घिरा होता है, जबकि वहाँ पे एक जो है सेल वॉल पाई जाती है। अब प्लांट सेल के अंदर क्या है, ग्रीन पिगमेंट पाए जाते हैं। एनिमल सेल में जो है क्लोरोप्लास्ट यानी ग्रीन जो पिगमेंट है वो नहीं होते हैं, क्योंकि उसको थोड़ी धूप से बिजली बनानी है, मतलब बिजली कह रहा हूँ, ऊर्जा बनानी है अपनी, एनर्जी या कह लो फूड बनाना है। प्लांट सेल के अंदर जो है vacuoles are large and prominent, vacuoles यानी खाली जगह जो है ज़्यादा होती है एनिमल सेल के अंदर, या तो नहीं ही होती और या होती है तो बहुत कम होती है। सेंट्रोसोम पाए जाते हैं प्लांट सेल के, सॉरी प्लांट सेल के अंदर सेंट्रोसोम जो होते हैं वो नहीं होते हैं, और जबकि एनिमल सेल के अंदर होते हैं। प्लांट सेल में जो है सेल डिवीजन जो होता है वो सेल स्ट्रिप की हेल्प से होता है, और एनिमल सेल में सेल डिवीजन जो है फॉर्मेशन होती है ग्रूव्स की हेल्प से। नेक्स्ट पॉइंट देखोगे प्लांट सेल में तो गोल्गी बॉडीज जो है made up of different unit, जिसको हम डिक्टोसोम्स बोलते हैं, यहाँ पे जो है एनिमल सेल में गोल्गी बॉडीज प्रेजेंट होती हैं वो, जबकि प्लांट सेल में बनाई जाती हैं। उसके बाद में प्लांट सेल के अंदर calcium oxide crystals are always found in plant cell, हमेशा पाए जाते हैं, और जबकि एनिमल सेल में वो हमेशा नहीं पाए जाते, गायब रहते हैं हमेशा के लिए। प्लांट सेल के अंदर फोटोसिंथेसिस काम करती है और एनिमल फोटोसिंथेसिस नहीं करते हैं। प्लांट का जो साइज होता है वो बड़ा होता है एनिमल के कंपेयर्ड में, क्योंकि वो एनिमल शायद उस पर ही रह रहे होते हैं। चलो ये काफ़ी सारे डिफरेंस हो गए, आपको जो है जो भी आसान लगे छः डिफरेंस वो आप बता सकते हो, लिख सकते हो। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, how is prokaryotic cell different from eukaryotic cell. Prokaryotic cell eukaryotic cell से कैसे अलग है वो बताना है। इसमें भी छः सात पॉइंट आपको आने चाहिए। प्रोकैरियोटिक सेल ये साइज में छोटे होते हैं, लैक ऑफ मेम्ब्रेन जिसमें बाउंड बॉन्ड सेल ऑर्गेनेली जैसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, लाइसोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, ये जो है इनमें कमी होती है प्रोकैरियोटिक सेल्स के अंदर इन चीज़ों की। They are seventy S ribosomes in them, उनमें सेवेंटी एस राइबोसोम पाए जाते हैं। और क्लोरोसोम्स जो है are made of DNA and found in cytoplasm, वो साइटोप्लाज्म में पाए जाते हैं और क्रोमोसोम डीएनए की हेल्प से बनते हैं। In these the chromatin material is not bounded by membrane, nucleus is nucleus is absent, वो नहीं होता इनके अंदर। और they are only one, there are only one chromosome, इनमें केवल एक ही क्रोमोसोम होता है। और सेल डिवीजन के लिए ये बडिंग या फिर फ्यूजन का इस्तेमाल करते हैं, वो प्रोकैरियोटिक सिंगल सेल वैसा ही तो प्रोसेस करती हैं। अब यूकैरियोटिक क्या होते हैं, साइज में बड़े होते हैं, उसके बाद में सारी जो ऑर्गेनली है वो मेम्ब्रेन की हेल्प से बाउंड होती हैं। राइबोसोम जो है एट्टी एस टाइप के पाए जाते हैं, जबकि उनमें कितना था सेवेंटी एस टाइप के। क्रोमोसोम जो है डीएनए से बने होते हैं और न्यूक्लियस में प्रेजेंट होते हैं। न्यूक्लियस जो है is wanted by the membrane called nuclear membrane. Nucleus जो है इसमें प्रेजेंट होता है, एक से ज़्यादा क्रोमोसोम्स होते हैं। सेल डिवीजन जो है माइटोसिस या मियोसिस की हेल्प से फॉर्मेट किया जाता है। तो ये काफ़ी सारे डिफरेंस है। देखो आपको कुछ क्वेश्चन लग रहे होंगे सर ये पढ़ा रहे हो आप तो ऐसे, तो हम ऐसे कैसे याद रख पाएंगे इनको। तो आपको मैंने बता दिया था शुरू में भी कि भाई वेबसाइट पे C C L chapter dot com पर जाना है, वहाँ पर आपको मॉडल पेपर का सेक्शन मिल जाएगा, मतलब हरियाणा बोर्ड का सेक्शन है उसमें मॉडल पेपर मिल जाएंगे आपको। वहाँ से जो है पीडीएफ भी डाउनलोड कर लेना ये वाले पेपर की, और आंसर की भी डाउनलोड कर लेना, और अपनी तैयारी धूम धड़ाके से कर लेना। और उसके अलावा पेपर आपका कंप्लीट हो चुका है। अब जो है एक और चीज़ जो है ध्यान रखने की है, आपको जो है इसी चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट बहुत सारी वीडियोस मिलेंगे एग्जाम प्रिपरेशन के लिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, जिससे आप अपनी तैयारी बहुत ही अच्छे से कर सकते हो। अगर आपको जो है ना अपनी तैयारी बिल्कुल अच्छे से करनी है तो भाई इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ताकि आपकी तैयारी में कोई कमी ना रह पाए और सारी जो वीडियोज़ आपको टाइम से मिलती रहे, सारे अपडेट मिलते रहे। मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।